वेल्कम बैक टुमाइज चैनल इस रिचल लव टैराट कैसे हैं आप लोग अपनी लाइफ में इंज्डॉय करेंगे एप्य होंगे दियर आज का टॉपिक है थर्ड पार्टी सिच्वेशन आज हम पूरी तरह से देखने की कोशिश करेंगे कि आपके पार्टनर और थर्ड प कोशिश करेंगे कि आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच की सिच्वेशन क्या है क्या चल रहा है आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में ऐसी कौन सी सिच्वेशन है जहां पर ये थर्ड पार्टी जो है क्या कर रही है क्या चाहती है और डियर आपके पार्टनर जो हैं वो क्या चाहते हैं ठीके तो चलिए हम देखने के कोशिश करते हैं कि थर्ड पार्टी और आपके पार्टनर के बीच की सिच्वेशन क्या है क्या चाहती है ये थर्ड पार्टी प्लीज उनिवर्स बताएं कि थर्ड पार्टी के बीच में क्या चल रहा है औ बहुत ज़्यादा ऐसे situation दिख रही है कि ये partner जो है किसी तरह के किसी तरह के स्थितियों को सहन कर रहे हैं मतलब बहुत ज़्यादा सहन करने वाली energy है egoistic person था आपका मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत घमन डी बहुत ज़्यादा egoistic उस तरह के energy रही है इस person की pentacles तो seven of pentacles के energy आई है four of swords next card जो है dear five of swords आप देख पा रहें कि क्या situation चल रही है third party और आपके partner की बीच में बहुत गजब बजब की situation दिखाई दे रही है यहाँ पर कुछ ऐसी बाते हो रही है कुछ ऐसी energy निकल के आई है जिसके बारे में आप सोचे ना तो बहुत कुछ हो रहा है बहुत सारी situation जो है यहाँ पर अलग सी दिख रही है ठीक है तो cards निकल चुके है dear और bottom के energy से अगर देखा जाए तो dear यहाँ पर moon के energy आई है देखें bottom के energy से moon के energy है साइन आपको मैं बता देती हूँ dear यहाँ पर जो साइन निकल के आए है सबसे पहले आप देख लीजिए तो यहाँ पर Gemini Libra Aquarius है Aries Leo Sagittarius है Taurus Virgo Capricorn है Leo और Aquarius जो है वो heavy है और dear Cancer Scorpio Pisces Taurus Virgo Capricorn तो जो साइन आए है वो मैंने आपको बता दिया है आपके partner ने आपके साथ में क्या किया है इस third party situation के current to dear काफी हद तक यह दिख रहा है कि आपके partner ने कहीं न कहीं कुछ गलत चीज़ें ऐसी कर दी है कुछ गलत situation ऐसी create करी है जिससे आपका दिल जो है तूटा है ठीके परिशान करते आए हैं हो सकता है किसी बात को लेकर आप पर बहुत ज़्यादा pressure डाला आपके partner ने कोई भी बात हो सकती है मान लीजिए थर्ड party आपकी life में involved हो गई थी तो आपके partner बहुत ज़्यादा nature change हो गया ego दिखाने लगे pressure डालने लगे आप पर दबाव बनाने लगे कि आप accept कर ले हर इस्तिती को तो वो चीज़ दिख रहे है ego हमेशा दिखाते आए डियर जो आप बिजब नहीं करते थे ना वो आपको दिया है आपके partner ने तो बहुत सारी ऐसी चीज़े आपके partner करे जो शायद बहुत ही अलग था आपके life में life में आप दुखी हो गए डियर बहुत ज़्यादा दुखा आपने सहन किया अभी आपके पास सब कुछ होते हुए भी कुछ नहीं है आप में से काफी लोग ऐसे हैं कि सारी खुशियां है आपके पास में ठीके हो सकता है कि आपके पास में finance अच्छा हो हो सकता है कि आपके पास में बात करने के लिए कुछ लोग हो आप happy feel करें यदि सारी सुक सुविधाय होते हुए भी आप अभी अकेला महसूस करते हैं अपने आपको इतने लोगों के बीच में होते हुए भी आप अकेला महसूस करते हैं यहाँ पर इस अकेलेपन की वज़ा जो है यह आपका पार्टनर ही मुझे दिख रहा है दियर और थर्ड पार्टी के साथ पार्टनर ने भी बहुत परिशान किया है आपको काफी हद तक ऐसी सिच्वेशन दिख रही है कि आपके पार्टनर ने कोई कसर नहीं छोड़ी जब यह थर्ड पार्टी आपके जिंदगी में प्रॉब्लम क्रियेट कर रही थी जब यह थर्ड पार्टी आपकी लाइफ को कहीं न कहीं ऐसी सिच्वेशन में ला रही थी जहां पर आप बहुत बर्डन ले रहे थे बहुत सहन कर रहे थे तब आपके पार्टनर ने भी कोई कस आपको ठेस पहुचाने में या आपको दिल तोड़ने में तो यहां पर आपके पार्टनर बराबर भागेदारी देते रहे उस थर्ड पार्टी की तो यह चीज दिख रही है कि आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी दोनों ही आपके गुनहेगार हैं यह चीज दिख रही है थर्ड पार्टी ने आपकी जिन्दगी लाइफ को जीना दुर्भर कर दिया, पूरे तरह से जब से ये थर्ड पार्टी आपके लाइफ में आई, आपका जीना दुर्भर हो गया, आप इस थर्ड पार्टी के कारण दुखी हो गए है, दियर, काफे लोगों के लिए मुझे आप काई ने और दिल के आपके गमों का है ना एक बहुत आप गमी गम में घूमते रहते हो कि कैसे आपके जिन्दगी में मतलब सोचना रोना यही आपके कहीं न कहीं दिख रहा है आसों को छुपाना वो चीज यहां पर ज्यादा दिख रही है कि आप यह सब चीजे करते हैं और आप में से कुछ लोग ऐसे हैं अभी जिसकी एनरजी करेंट आप में से कुछ लोग जो देख हैं हैं बहुत सैट फील कर रहे हैं आज आपके एनरजी जो है बहुत ज़्यादा लो हाई लो हाई ऐसा हो रहा है एमोशन सा आपके बहुत हैवी हो रहे हैं और बहुत ज़्यादा लोग मुझे ऐसा लग रहा है कि अपने पार्टनर को लेके बहुत सीरियस हो रहे हो कुछ पास्ट की बातों को लेके सीरियस हो रहे हो, कुछ तो आपके दिल में चल रहा है और डियर आपका नेचर अभी इस तरह का नहीं है कि आप हैपी हो, आप बहुत ज़दा साट फिल कर रहे हो आप में से कुछ लोगों के एनर्जी मुझे फिल हो रही है कि बहुत बहुत साट अपने फैमिली वालों से भी कुछ रूट बिहेव कर रहे हैं तो यह थोड़ा सा चेंज आपकी एनर्जी में दिख रहा आए डियर अगर ऐसी आपकी एनर्जी है तो मैं आपसे यही कहूंगी कि सब बातों को इग्नोर करके थोड़ा सा अपने लिए music सुन लीजिए किसी तर का किसी तरह की चैंटिंग कर लेजिए ले जाएए meditation कर लेजिए यह आपको बहुत जरूरी है अगर किसी के एनर्जी ऐसी है इससे आपको बहुत अच्छा लगेगा बहुत positive एनर्जी में आजाओगे क्योंकि जिस एनर्जी में अभी आप बहर रहे हो ना वो एनर्जी गलत जगा पर ले जाएगी बहुत गलत जगा गलत डिसीजन आपका हो सकता है आपके अपनों के बीच में आप अकेले रह सकते हो तो यहाँ पर मेरी तरफ से यही guidance है कि प्लीज चैंटिंग करो music सुनो किसी तरह का है ना अपना ध्यान लगाओ अगर आप चैंटिंग करते हो मंतरा सुनते हो तो रैट तारा मंतरा का यूज करें इससे आपको बहुत positive energy मिलेगी डियर और आपकी love life में जो भी problem चल रही है वो भी काफी हद तक solve हो जाएगी और यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि यह third party के कारण आप अपने गम जो है किसी को बता नहीं पाते हो आप तर आप बहुत ज्यादा रोड रहे हो आजकल बहुत ज्यादा hurt हुए हो कहीं न कहीं किसी को अपना दुखड़ा सुना नहीं सकते हो आप आपका दिल है बहुत दुखी है बहुत ज्यादा दुख में दिख रहा है आपका दर्द कोई समझ नहीं सकता इतना ज्यादा आप डिस्टब है इतना ज़्यादा आप अभी सहन कर रहे हैं देखे आप अपना जो आपके लाइफ में जो आप बीती है वो किसी से शेर भी नहीं कर पाते हैं आप मेंसे कुछ लोग तो ऐसे हैं अगर आप शेर भी करना चाहें या बात भी करना चाहें उस बारे में तो आपके आँखों से आंसु आ जाते हैं आप बात ही कंप्लीट नहीं कर पाते हैं आप रोने लगते हो क्योंकि वो पल ही ऐसा रहा है जब आपने अपना सब कुछ दाओ पे लगा दिया है और आप वो बार बार इस्थितियों के बारे में सोच कर वो ही सिच्वेशन के बारे में सोच कर आप बहुत हर्ट होते हो बहुत ज़्यादा हर्ट होते हो तो आप रोध होगे डियर किसी को अपने जजबात आप शेयर नहीं कर पाते हो आपको आप जो हो न बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हार्टेड हो और डियर आपका दिल जो है बहुत ज़्यादा soft मुझे दिख रहा है, बहुत प्यारी से energy है आपकी, आप कोई भी बात को दिल से लगा लेते हो, दिखें आपको कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है, अगर मैं बात करूँ आपकी तो अभी आपकी energy ऐसी हो रही है, आप अभी कुछ भी अच जाना ही नहीं है उनकी तरफ कि आप किसी से अपनी बाते शेयर कर लो, आप किसी को अपना दर्द बता लो, क्योंकि आप जो हो ना, आपके person का साथ चाहिए आपको, आप जिस energy में हो, जिस भी energy में, जितना भी दुख आपको मिला है, जो भी परिशानी है, आपको अभी भ पाटनर के लिए अपनी दुनिया बदलना चाहते हैं, आज भी उसका इंतजार कर रहे हैं, बेस अबरी से और आप में से कुछ लोग ऐसे हैं, जो चाहते हैं कि वो आपके लाइफ में आ जाए, वो आपको कुछ commitment दे, वो आपको प्यार दे, वो love दे, वो feelings दे, जो आप च है कि आपके person जो है, आप से बहुत दूर है, डियर, आप बहुत परिशानी में हैं, हो सकता है कि ये partner जो है, आप से दूर चला गया है, हो सकता है कि ये partner और आपके बीच में distance हो गया है, तो आप बहुत जदा परिशानी में दिख रहे हैं, tension में हैं, आपके person है, कहां, क्य कर रहे हैं कुछ लोगों को तो ये भी पता नहीं है कि वो इंसान क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है वो पार्टनर की एनरजी क्या है आपको कोई खेर खबर नहीं है उस परसन की बहुत दूर हो गए है वो पार्टनर आपकी जिंदगी से सिर्फ और सिर्फ वो थर्ड पार् पूरी तरह से खराब हुई है ठीक है इस थर्ड पार्टी ने आपके परसन को अपने फायदे के लिए यूज किया था पता है आपको कहीं न कहीं ये थर्ड पार्टी जो थी जिसके पीछे आपके पार्टनर गए थे वो थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर को अपने फाय ये सिर्फ है ना आपके पार्टनर को कहीं न कहीं ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर की बुद्धी भश्ट हो गई थी यानि बुद्धी पुरी तरह से खराब हो गई थी और आपके पर्सन जो हैं आपके पार्टनर जो हैं उनको समझ में कुछ भी नहीं आया और वो चल पड़े थर्ड पार्टी के पीछे एक तरह से ऐसा दिख रहे कि ये थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर को कहीं न कहीं सम्मोहित कर लिया था आपके पार्टनर को सम्मोहित कर लिया अपने जादू में फसा लिया और पार्टनर आपकी तो बात भी नहीं सुनते हैं डियर ह हो सकता है कि जब से ये थर्ड पार्टी के सम्मोहन में चले गए जब से आपके पार्टनर थर्ड पार्टी के निगरानी में चले गए जब से आपके पार्टनर ने थर्ड पार्टी के साथ में रिष्टा जोड़ा तब से ये पार्टनर जो हैं आपकी तो बात ही सुनना इग इस परसन के पीछे अटके रहे, आप में से कुछ लोग हैं, कि आज भी इनका इंतिजार कर रहें, आज भी इनके लिए वेट कर रहें, आप चाहते हैं, तो हो, कि इस सिच्वेशन से बहार निकल सकते हो, और निकल जाओ, ये आपके दिल में कुछ-कुछ थौड से, कुछ ल बस आपने क्या कर रखा है, एक boundary बना रखिए, आप अपने पार्टनर के एनर्जी में ही पड़े हो, आप उस पास्ट के एनर्जी में ही पड़े हो, डियर, आप उस एनर्जी से बाहर निकलने को तैयार होते हो, पर वापस से वही पहुँच जाते हो तो यह चीज यहां पर दिख रही है कि आपने अपने इर्द गिर्द एक बॉंडरीज बना रखी है आप अपने पार्टनर के अलावा किसी और को अपनी लाइफ में आने ही नहीं दे रहे हो किसी और के बारे में सोची नहीं रहे हो आप में से कुछ जबकि आपके लाइफ में कुछ involved हुए हैं कुछ लोग ऐसे आए हैं कुछ अच्छे रिष्टे ऐसे आए हैं कुछ ऐसे offer आपके लाइफ में आए हैं जो आपको पसंद करते हैं जो आपके साथ में लाइफ विताने को तयार हैं पर डियर आप जो हैं अपनी boundaries को cross नहीं करना ठर्ड़ पार्टी को छोड़ कर आप अपने दिल को ये समझा रहे हो पर आपका दिल भी जानता है कि कुछ लोगों के partner जो हैं ठर्ड़ पार्टी के साथ में attached हो चुके हैं कुछ लोगों के partner जो हैं 3rd party से शादी कर चुके हैं पर फिर भी आप अठके हुए हो यहाँ पर कुछ लोगों के लिए ये भी दिखना है कि थरड पार्टी अपना देख रही है ये आपके पार्टनर को तो इस ने सममोहित करके हुए है साथ ही वह अपना कुछ प्रोफेट ़ोफेट ये थर्ड पार्टी जो है उसकी जिन्दगी जो है ना इस मुकाम पर है कि तू नहीं तो और सही और नहीं तो और सही तो यहां पर यह थर्ड पार्टी जो है अपनी मौज मस्ती में अपने इंजॉइमेंट में अपना फाइदा इन सब चीजों को लेकर बहुत कुछ सोचती आप है third party जो है ना बहुत गलत सोच रहे है आपके partner को लेकर third party रिष्टा खराब करे बगयर मानती नहीं है तो इसने वही रिष्टा खराब किया है आपका आपके partner की सोच को खराब करदी है आपके पार्टनर की बुद्धी जो थी वो भश्च हो गई समोहन हो गया उनको तो वो चीज़ जहां पर दिख रही है ओवर इस्तमाल करती है ये थर्ड पार्टी ओवर कॉन्फिडेंस में रहती है ये थर्ड पार्टी लोगों की जिन्दगियां बर्बात करी है कहीं न कहीं लोगों की लाइफ के साथ में खिलवाड हुआ है ये थर्ड पार्टी इंजॉइमेंट करती है इसको बहुत खुशी होती है कि कोई बंदा है जो उसकी तरफ अट्रेक्ट हो जाए कोई बंदा जो है उसको अपनी दुनिया मानने लगे उस पर जान निचावर करने लगे है ना उसको अच्छे अच्छे गिफ्ट दे उसको responsibility दे ये third party जो है ना इसके लाल सा बहुत है इसके लालच बहुत है और इसके अंदर इस तरह की ही लालच है कि कोई इसको एड्मायर क अरे खुब इसको enjoy करने को मिले उसके साथ में तो ये चीज़े यहां पर दिख रही है third party की और डियर यहां पर अपना काम कराती रहती है ये third party enjoy भी करती है अपना काम भी निकवालती है मतलब पूरी तरह से use करना है भई हमें 100% use करना है अगर हमें data मिला है free का तो भई हम उसे use करेंगे ही न तो यहां पर यह third party जो है आपके partner को 100% use करती हुई दिख रही है और डियर इतना ज़्यादा उनका use कर लेगी कि आपके partner के पास में जितनी energy है वो तो जाएगी ही जाएगी जो property है जो उनका business है वो भी चोपट होता हुआ दिख रहा है तो यहां पर यह third party जो है अपने enjoyment के लिए अपना काम कराती है जैसे ही काम निकल जाता है ना उसका जैसे ही हो सकता है कि उसकी कोई demand हो हो सकता है कि उसे किसी तरह का business share करना है किसी तरह की कोई property चाहिए है ना कोई गारी चाहिए तो जो भी demand है वो पूरी हुई और डियर third party ने फोरान आपक पार्टनर के साथ में और third party करती है डियर 100% करती है पर यहाँ पर आपको पता है एक ऐसा change आने वाला है एक ऐसी situation यहाँ पर create होने वाली है कि यह third party थोड़ा सा अब क्या कर रही है इसका mood बदलने वाला है mood swing हो रहे है third party के क्यों हो रहे हैं क्योंकि third party थोड़ा बोर हो दिख रही है थक गई है डियर आपके partner के साथ में तो जब वो थक जाती है तो वो अपना taste change कर देती है आप समझ रहे हैं वो आपके partner को fake देगी कहीं न कहीं ऐसा दिख रहा है कि उस partner को fake देती है अपनी जिंदगी से निकाल के तो यह third party थक चुकी है अब आपके partner से और य आपके पार्टनर के लिए तो बहुत हाई दिल तूट गया बहुत ही बुरी तरह से सिच्वेशन होने वाली है आपके पार्टनर के दिल के जो है उनको बहुत थेस पहुचने वाली है और इस तरह के थेस पहुचने वाली है कि यह बंदा जो है इस सिच्वेशन में आ और डियर करे तो क्या करे दिल के तुकडे हो गए हजार तो विचारा करे तो क्या करे न तो यहां पर आप देखिएगा कि यह पार्टनर के हाल जो हैं बेहाल होने वाले हैं थर्ड पार्टी जो हैं निकाल के जैसे ही फेकेगी न आपके पार्टनर को ऐसा लगेगा कि इस थर आने कुछ ऐसी चीजे कुछ ऐसे decision लेना चाहती है जहां पर वो आपके partner से कुछ demand पुरी कर सके हो सकता है देखो बंदे को छोड़ने से पहले जो भी बचा कुछा है वो भी तो ले लेन दो तो ये third party कि कहीं न कहीं कुछ बाते ऐसी हैं कुछ ऐसी चीजे हैं कि ये third party जो है आपके partner से बहुत सारी चीजे लेना चाहती है बहुत सारी तो उसकी कोई demand है dear और उस demand को लेकर ये third party dear आपके partner के पास जाना चाहती है कुछ तो इसके दिल में ऐसी चल रहा है अभी के समय अभी अभी वो partner से बहुत कुछ लेना चाहती है कुछ तो लेना चाहती है पता है आपको हो सकता है ये उनको पूरी तरह से यूज कर ले उनके फास्स में जो भी चीजे हैं वो सब कुछ ले ले तो ये third party जो है ना किसी तरह से कहीं न कहीं आपके partner को अभी option की तरह ही यूज करती होई दिख रही है डियर और पार्टनर को निकाल के फेकने वाली है पहले जो जो चीजे आपके पार्टनर के पास रहे गई है हो सकता है थर्ड पार्टी के नजर नहीं पड़ी हो उन चीजों पर हो सकता है कि आपके पार्टनर ने इस थर्ड पार्टी को नहीं बताया अब बताया हो है ना जब third party उनसे दूर होने के बारे में सोच ली तो third party ने सोच भई थोड़ा सा और time vests कर लेते हैं थोड़ा सा और रुख जाती हूं मैं situation में जो इनके पास में है वो भी शायद मुझे मिल जाए तो यहाँ पर third party planning कर रही है कि जो कुछ बचा हुआ है वो तो मैं ले लूँ तो यहाँ पर third party आपके partner को पूरी तरह से निचोड़ने वाली है यह उनको use करके option की तरफ फेकने वाली है और dear move on होना है इस third party को आपके partner की जिन्दगी से निकलना है move on होना है और dear यह move on 100% करेगी ठीके यह third party partner से कुछ ना बोले बगैर कुछ तो यह ऐसा करेगी जो भी करेगी ना उससे dear आपने उसमझ लीजे third party के तो वारी नियारे हो जाएंगे third year आपके partner जो है मैंने बताया ना वो इस तरह के isolation में पहुचने वाले हैं क्योंकि यह third party बिना बताए आपके partner की कोई property बिना बताए उनकी कोई गारी उनका कोई business कुछ तो sell करने वाली है कुछ तो बेचने वाली है जहां पर आपके partner को कानो कान खबर भी नहीं होगी कि third party ने उनकी चीज़े में से कुछ बेच दिया है या उनको बहुत ज़्यादा loss हुआ है बस यह एहसास इस partner को हो जाएगा कि यह third party जो है इसके कारण इनका financial loss हुआ है तो बस यह चीज़ इनको कहीं न कहीं महसूस होगी पर यह partner जो है ना धक्का लगेगा इस partner को बहुत पढ़ेगा डियर क्योंकि एद्दम से जटका देने वाली है third party अब आपके partner के आँग जो है ना खुलने वाली है डियर आप में से काफी लोग चाहा रहे थे ना कि third party का जो भी proof है वो आपके partner के सामने आए तो यहाँ पर एक सच सब चीज़ें जो जानकर परखकर आपके partner के सामने open होने वाला है ना तो वो चीज़ यहाँ पर दिख रही है कि अंदर ही अंदर आपके partner को महसूस होने वाला है अब एक ऐसे situation में आने वाले है और डियर बताए आपको यहाँ पर आपके partner है ना शायद कुछ बातों को समझ गए हैं जैसे मैंने कहा कि उनकी आखे खुलने वाली है उनकी आखों पर जो पट्टी बंदी है वो हटने वाली है तो यहाँ पर अब आपके partner जो है ना वो कही ना कहीं बहुत सारी चीज़ों को हाइट करने वाले है बहुत सारी secret जो है देखिए यहाँ पर moon की energy है चिक है यहाँ पर high praises है moon high praises यहाँ से जो cards है वो है यह chitting का cards है और डियर यहाँ पर यह card है तो और action का भी है देखिये action का भी है चुक है तो यह bottom के energy बतारे हैं कि यह cards कहीं न कहीं ये बता रहे हैं ये सारी चीजों को बता रहे हैं कि ये जो partner है अब आपके partner यहां पर कोई drama create करना चाहतें अभी तक तो आपने देखा था कि third party बहुत drama बाज हो गई है third party बहुत drama करती है first year यहां पर अब मुझे ऐसा लग रहे इस third party की जो जानकारी आपके partner के हाथ लगी है ना हो सकता है कि आपके partner की जो आँखों पर पट्टी बंदी थी इस third party के कारण वो कुछ देख नहीं पा रहे थे, कुछ समझ नहीं पा रहे थे तो यहां पर से उनकी आँकों पे जो पट्टी बंदी है वो खुलने वाली है और जैसे ही ये खुलेगी न डियर तो आप यकीन मानिये कि आपके पार्टनर जो है न वो अब एक ऐसा गेम प्लान करना चाहते हैं एक ऐसा ड्रामा क्रियेट करना चाहते हैं जिससे ये थर्ड पार्टी जो है उसके सारे सीक्रेट कहीं न कहीं जो hidden रखे हैं जो secret रखें वो आपके partner जानना चाहते हैं और dear इसके लिए आपके partner भी थोड़ा सा drama बाज बन रहे हैं थोड़ा सा कहीं न कहीं चालाकिया कर रहे हैं और सब कुछ hidden रखके ये partner जो हैं काम कर रहे हैं तो वो चीज यहां पर दिख रहे हैं कि सब कुछ सामने लाना चाहते हैं आपके partner तो इस सामने लाने के लिए आपके partner action लेना चाहते हैं और dear action लेंगे ठीक है action तो लेंगे आपके partner का दिमाग काफी तेज हो गया है यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है अब भी तक बहुत जादा हलके में ले रहे थे इस third party को लेकिन अब वो बहुत तेज दिमाग से सोचने की कोशिश कर रहे हैं दिमाग जो है आपके पार्टनर का काफी तेज हो गया है इस time वो एक फैसला लेना चाह दिल में बहुत सारे thoughts चल रहे हैं बहुत सारी feelings चल रही है और आपके पार्टनर जो है आने वाले समय को लेकर बहुत कुछ सोचते दिख रहे हैं वो चीज़ दिख रही है और maturity के साथ आएंगे dear आपके पार्टनर जो है एक mature person बन के आपकी तरफ आएंगे decision लेंगे पहले यह third party के कुछ जो चीजें हैं उनको समझना चाहते हैं एक फैसला लेना चाहते फैसले के घड़ी के आगे उस third party को रखना चाहते हैं और यह आप देखिएगा के समय के साथ साथ जो है ना आपके पार्टनर बहुत कुछ इस third party में खोजबीन करने बहुत कुछ जानने की कोशिश करने वाले हैं कि थर्ड पार्टी ने क्या लिया है उनसे क्या किया है वो सारी चीजे मतलब अब आपके पार्टनर जो है ना कहा जा सकता है कि अब इनकी जो बुद्धी भश्च हो गई थी सम्मोहन जो था वो तूटने वाला है और डियर आप के विश्वास की जीत होगी क्योंकि आप मैंसे काफी लोगों को विश्वास था कि यूनिवोवर्स जु है डिवाइन जो है आपको हेल्फ करें आपके पार्टनर को आपके जिंदगी में लाएं और किसी ना किसी तरह से ये चीजे हो रही है जो भी आप चाहा रहे थे ना आपका विश्वास अटल था आप में से काफी लोग ऐसे थे जिसको अपने पार्टनर पर पूरा पूरा विश्वास था पूरा पूरा अटूट विश्वास रखे थे कि आपका पार्टनर जो है इस थर्ड पार्टी ने जो भी चीजे हाइट करके रखी है इस थर्ड पार्टी ने वो सारी चीजे कहीं न कहीं एक न एक दिन आपके पार्टनर को पता चलेगी और जब पता चलेगी तो आपके पार्टनर के अंदर जो जजबात जागेंगे जो फीलिंग जागेंगी जो चीजे उनके अंदर उतल फुतल होगी ना तब वो थर्ड पार्टी को सहन करना बहुत मुश्किल होगा तो यहां पर आपके पार्टनर जो चीजों के बारे में जान गए हैं इस थर्ड पार्टी के कुछ ऐसी बाते खुल गई हैं कुछ ऐसी खुले हुए पन्ने यू समझ लिजे कॉपी क उतल की कुछ ऐसे पन्ने खुल गए हैं कि आपके पार्टनर जो है ना बहुत ज़्य festivals करेंस है और उनको यह लग रहे है कि कैसे क्या शॉक्त रह गएं हैं आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा fight वाली situation है बहुत ज़दा separation वाली situation create हो गई है और आपके partner को seriously action लेना है fight वाला action है और action के तौर पर ये partner अभी decision चाहते हैं कि ततकाल decision हो कि धर्ड party ने क्यों किया है कैसे किया है क्या किया है सारी चीजों का आपके partner जो है अभी decision लेना चाहते हैं एक निल्ड़ने आपके partner करना चाहते हैं तो वो चीज की energy आ रही है काफी time से dear बहुत प्यारी प्यारी energy आ रही है आपके partner के और third party की तो वाट लगी जा रही है बहुत दिन से आप देख रहे हैं कि ये third party जो है काफी ह बहुत थी परिशानी में आती दिख रही है I hope आपको reading अच्छी लगी होगी कुछ ना कुछ guidance मिला होगा dear अगर अच्छी लगी है तो please वीडियो को like कर दीजेगा और जो लोग first time channel पर आ रहे हैं please channel को subscribe कर दीजे मेरी अगली वीडियो पर जो वीडियो आई थी उसमें से का comment करा है कि दीदी मेरा partner आ गया है और कुछ लोगों का divorce का कोई case चल रहा था और काफी लोग ये चाह रहे थी कि उनको उसमें जीत हासिलो तो dear message आया था कि आप लोगों में से कुछ लोगों के partner जो है उनकी तरफ से clarity मिल गई है आपको और आपको अच्छा लगा तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप लोगों को कम से कम वो reading जो है resonate करा है dear तो इसी तरह मैं कहते हूं कि हमेशा positive बने रही है और positivity की तरफ बढ़ते रही है और dear negativity को अपनी जिन्दगी से हटा दीजे chanting करिए meditation करिए और मैंने आपको बताया है love से related अगर आप चाहते हैं आप ज़्यादा आप तूटे हुए हैं तो dear अभी आप red तारा मंत्र का use करिए उसका वीडियो आपको net पर मिल जाएगा red तारा मंत्र को आप सुनिए सोते सुन सकते हैं कोई दिकत नहीं है आपको बहुत positive energy फील होगी एक बार सुनके देखिए आप मैंसे कोई भी जो वीवर्स हैं जो लोग चाहते थे मुझसे पूछ रहे थी कि दी कोई मंत्रा बताईए तो मैं आपको यहीं बोलूँगी कि red तारा मंत्रा है green तारा मंत्रा है तो dear आप इमका use कर सकते हो ठीके तो हम मिलते नेक्स वीडियो पे तब तक के लिए happy रहें